तेजस्वी प्रसाद यादव कौन है? क्या किया इन्होंने बिहार के लिए? कौन है ये? क्या पहचान है इनकी? ये तो क्रिकेटर थे, खेलने का मौका नहीं मिला, पानी ढोते थे। राहुल गांधी कौन है? राहुल गांधी अगर राजीव गांधी के बेटे नहीं होते तो कोई पहचान होती? Tejashwi Yadav लालू यादव के बेटे हैं, इस वजह से बिहार के सियासत में वो राज कर रहे हैं। ये कहना हमारा नहीं बल्कि चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर का है। और अब प्रशांत किशोर को जो जवाब Tejashwi Yadav की पार्टी आरजेडी की नेत्री Kanchana Yadav ने दिए हैं, ये सुनकर प्रशांत किशोर क्या कहेंगे? आपको मालूम है चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर बिहार में जनसुराज पदयात्रा कर रहे हैं। प्रशांत किशोर को कभी आरजेडी और जेडीयू वाले कहते हैं कि ये तो भाजपा के एजेंट हैं, तो भाजपा वाले कहते हैं नीतीश जी के पुराने सहयोगी रहे हैं, नीतीश जी के एजेंट हैं। लेकिन ऐसे में Tejashwi Yadav और उनकी पार्टी लगातार प्रशांत किशोर के टारगेट पर है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर बिहार के अलग-अलग गांवों में जाकर ये कह रहे हैं कि बताइए, लालू यादव का बेटा बिहार का मुख्यमंत्री बनेगा और आपका बेटा क्या करेगा? तो प्रशांत किशोर ने अब जिस लहजे में Tejashwi Yadav का परिचय दिया है, जिस तरीके से प्रशांत किशोर ने Tejashwi Yadav की जिक्र किया है, वो साफ तौर पर दर्शा रहा है कि चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर सीधे तौर पर Tejashwi Yadav को टारगेट कर रहे हैं। क्या Tejashwi Yadav को राजनीतिक मतभेद के तहत PK टारगेट कर रहे हैं? बिहार के जनता के बीच जाकर प्रशांत किशोर कहते हैं कि अरे भाई, Tejashwi Yadav की छवि है क्या? ये अगर लालू यादव के बेटे नहीं होते, अगर ये लालू यादव के बेटे नहीं होते तो इनकी कोई पहचान नहीं होती। प्रशांत किशोर कह रहे हैं कि अगर Tejashwi Yadav जीडीपी का अर्थ बता जानते हैं तो बता दे, हम उनका झंडा लेकर ढोएँगे। और चुनावी रणनीतिकार ने जिस लहजे में Tejashwi Yadav का परिचय दिया है, बवाल मचा है इस पर। तो पहले आपको Tejashwi Yadav की पार्टी आरजेडी और Tejashwi Yadav के बारे में बताएँ, उससे पहले हम बताना चाहते हैं कि तेजस्वी प्रसाद यादव की राजनीतिक परिचय क्या है। आपको बताएँ कि Tejashwi Yadav की पार्टी ने प्रशांत किशोर का किन लहजों में पलटवार किया है। उससे पहले आपको जानना जरूरी है कि Tejashwi Yadav का वास्तव में परिचय क्या है।
ये सच है कि Tejashwi Yadav को राजनीति विरासत में मिली है, लेकिन इससे पहले Tejashwi Yadav बचपन में जब वो दिल्ली पढ़ाई करने के लिए गए थे, जब वो दिल्ली गए और दिल्ली में उन्होंने पढ़ाई लिखाई की, नौवीं के पढ़ाई के बाद Tejashwi Yadav ने तय किया कि उन्हें क्रिकेट खेलना है और वो क्रिकेट के मैदान में आ गए। फिर Tejashwi Yadav ने एक बहुत बड़ी संघर्ष की और उनका चयन भी हुआ। दिल्ली डेयरडेविल्स की टीम ने Tejashwi Yadav का चयन भी किया आईपीएल के लिए, लेकिन Tejashwi Yadav को प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं मिली और अंततः Tejashwi Yadav 2010 से अपने पिता के साथ आ गए और 2015 के चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में Tejashwi Yadav ने तय किया कि भाई अब सियासत की जमी पर बैटिंग करनी है। और Tejashwi Yadav जब बिहार आए 2015 में तो उन्होंने राघोपुर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा। राघोपुर की जनता ने Tejashwi Yadav को पहली दफे ही बाईस हजार वोटों से जिताकर विधानसभा भेजा था। वो पहली दफे 2015 में बिहार के उप मुख्यमंत्री बने, तब प्रशांत किशोर भी साथ थे और बिहार में बात हो रही थी, बिहार में बहार है नीतीश कुमार है, बिहार में बहार हो नीतीश कुमार हो, और ये दावे किए जा रहे थे कि तरक्की करता रहे बिहार, फिर एक बार नीतीश कुमार। और तब Tejashwi Yadav उस वक्त नीतीश कुमार की सरकार में उप मुख्यमंत्री बने। 2019 में अपने पिता के नामौजूदगी में तेजस्वी ने जिम्मेवारी संभाली और आरजेडी को बिहार में दमदार प्रदर्शन कराया, लेकिन एक भी सीट आरजेडी को नहीं मिली लोकसभा के चुनाव में। इसके बाद 2020 में जब विधानसभा के चुनाव आए, आरजेडी Tejashwi Yadav के नेतृत्व में चुनाव लड़ी, सबसे बड़ी पार्टी बनी विधानसभा में। खैर, अब इन सबसे इतर प्रशांत किशोर को आरजेडी क्या कहती है, Kanchana Yadav क्या कहती हैं जो आरजेडी की प्रवक्ता हैं, जरा देखिए। Kanchana Yadav के ट्वीट आपको दिखा रहे हैं हम। Kanchana Yadav ने ट्वीट करते हुए प्रहार किया है। ये कह लीजिए कि प्रशांत किशोर की बोलती बंद करने की कोशिश की है। ये नेशनल स्पोक पर्सन है आरजेडी की और रिसर्च स्कॉलर है जवाहर नेहरू यूनिवर्सिटी की। बीएचयू की भी ये छात्रा रही हैं, जेएनयू की भी छात्रा रही हैं। और आगे देखिए, अब ये लिखती हैं राजद की जो प्रवक्ता हैं, डाटा चोर प्रशांत कुमार पांडे, मोदी सरकार का स्पेशल प्राइवेट एजेंट जो आजकल जनसुराज यात्रा लेकर चलता है, दरअसल वह डाटा चोर यात्रा है। प्रशांत किशोर और प्रशांत पांडे लोगों के बीच जाता है, उनसे उनका डिटेल पूछता है, सब डाटा इकट्ठा करता है और फिर बीजेपी को वह करोड़ों में बेचता है। बिहार वासियों को इस डाटा चोर से सतर्क रहें।
आपके बारे में जासूसी करके उसे बेचकर करोड़ों रुपए लेता है। यह बीजेपी का इम्प्लांटेड प्राइवेट एजेंट है। आगे लिखती हैं, डी ग्रेड की कंपनी चलाने वाला बोल रहा कि Tejashwi Yadav कौन है? Tejashwi Yadav युवाओं की दिलों की धड़कन है, युवाओं की उम्मीद है, युवाओं के भविष्यदाता हैं, महिलाओं के लिए आशा है, बिहार का भविष्य है, नौकरी दाता है, किसानों के संरक्षक है, जातिगत जनगणना के हीरो हैं, पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण के दाता हैं। प्रशांत किशोर अब ज्यादा पूछोगे कौन है Tejashwi Yadav तो बिहार की हर एक जनता बता देगी कौन है Tejashwi Yadav, और यह ये भी बता देगी प्रशांत किशोर जातिवादी, ब्राह्मणवादी, सामंती और बीजेपी का एजेंट है। ये Kanchana Yadav हैं। Kanchana Yadav राष्ट्रीय जनता दल की राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं और Kanchana Yadav ने साफ तौर पर प्रशांत किशोर को भाजपा का एजेंट करार दिया है और कहा है कि Tejashwi Yadav युवा दिलों की धड़कन है, आशा है, उम्मीद है, नौकरी दाता है, पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का दाता है। और Tejashwi Yadav की सिपाही आप कह लीजिए, Kanchana Yadav ने प्रशांत किशोर पर यह आरोप लगाए हैं कि ये प्रशांत किशोर जो बिहार में जनसुराज यात्रा कर रहे हैं, ये डाटा चोरी का यात्रा है। आपकी जाति पूछकर आपका डाटा कलेक्ट करके प्रशांत किशोर इसे बेचता है करोड़ों में। Kanchana Yadav के आरोप बेहद ही गंभीर है। बिहार के सियासत में इस पर बवाल आगे जारी है। लगातार आप Today Bihar News के साथ बने रहें। यूट्यूब पर अगर वीडियो देख रहे हैं तो Today Bihar News को सब्सक्राइब कर लें और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दें। इससे पहले फेसबुक पर इस वीडियो को शेयर करें, पेज को लाइक फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।